Hello friend, welcome to my YouTube channel Green Arch. आज के इस वीडियो में मैं window sitting area के बारे में आपसे डिस्कस करूंगा कि window sitting area किस प्रकार का आपको देना चाहिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस चीज़ में तो। तो सबसे पहली बात आपको याद रखना है कि आपको डिसाइड डिसाइड कर लेना है आर्किटेक्चर की मदद से कि आप किस वाले पार्ट में, किस वाले बेडरूम में आप इस तरह का सीटिंग एरिया आप प्रोवाइड करना चाहते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं तो आपका जो है ये बाहर के लुक के हिसाब से डिज़ाइन होता है और अंदर का जो विंडो जो होता है उसके हिसाब से और अलमीरा जो होता है साइड साइड में रेक होता है उसके हिसाब से, या फिर बालकोनी के हिसाब से कहाँ पे बालकोनी है वहाँ पे भी हम जैसे यहाँ देख रहे हैं तो उसके हिसाब से बालकोनी के हिसाब से डिसाइड किया गया है। ओके, तो अगर यहाँ देखेंगे तो आप साइड में अलमीरा है, नीचे अलमीरा है और टॉप में अलमीरा रहता है, ठीक है। बोथ साइड अलमीरा रहेगा और बॉटम में भी अलमीरा रहेगा। ओके, और इस टाइप से भी हम करते हैं कि दो फीट जो होता है ना, मेरा दो फीट सीटिंग एरिया मिलना चाहिए। ओके, यानी कि अगर आपका बारह फीट अगर लेंथ है, चौड़ाई है रूम का, तो दो फीट चला जाएगा उसमें ही, ठीक है। तो इसके हिसाब से आपको एरिया के हिसाब से आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि मेरा स्पेस हमको मिल रहा है कि नहीं इतना सीटिंग एरिया के लिए विंडो। ओके, तो यहाँ पे आप देखिए कॉर्नर विंडो है, तो इस टाइप टाइप का विंडो के लिए आपको और सीटिंग एरिया के लिए आपको लगभग छः बाई दो का स्पेस चाहिए बैठने के लिए, और मिनिमम से मिनिमम चार फीट आपको स्पेस चाहिए। ओके, तो कोशिश करें कि साढ़े पाँच से लेकर के छः फीट अगर लंबा मिल जाए मुझे विंडो के पास तो काफ़ी सफिशिएंट स्पेस हो जाता है बैठने के लिए। ओके, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं लगभग यहाँ पे ढाई फीट लिया गया है। तो इस तरह से स्पेस आप ले सकते हैं। अगर आपका बहुत ही बड़ा एरिया है ज़मीन का, घर का, तो आप इस तरह का स्पेस ले सकते हैं। अगर छोटा स्पेस है, कम जगह है, तो आप एक से डेढ़ फीट लीजिएगा तो भी आप बैठ सकते हैं। ओके, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। और जो साइड साइड का जो स्पेस रहेगा वहाँ पे आपको वार्डरोब बनाना है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार का आपको ध्यान रखना है। तो वो जो जगह है आपका, जो ब्लैंक जगह है, वो आपका यूज़ में आ जाएगा। तो इस टाइप से आप अपने घर को डेकोरेट कर सकते हो। तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, have a nice day.